250 मीटर प्लॉट एरिया, या बोलचाल की भाषा में कहें तो 300 स्क्वायर यार्ड, 300 वर्ग गज प्लॉट एरिया में बने हुए ये मकान। Greater Noida Authority ने एक बिल्टअप स्कीम निकाली थी बी एच एस सिक्स, ये उसका हिस्सा है। पूरे सेक्टर का जो लेआउट है बहुत ही अच्छा है। ग्रीनरी के लिए पर्याप्त इसमें स्कोप है। रोड साइड ग्रीनरी बहुत अच्छी है, सड़कें चौड़ी हैं और जो मकान बनाकर दिए हैं उनका डिज़ाइन भी थोड़ा सा हट कर है, क्लासिकल है, अच्छा लगता है। ये उसी की एक झलक। 250 स्क्वायर मीटर में ये मकान बने हुए हैं प्लॉट एरिया में, और जो Built-up Area है वो है 151.73 स्क्वायर मीटर, या बोलचाल की भाषा में हम इसको कह सकते हैं एक सौ अस्सी पिचासी वर्ग गज जगह जो Built-up Area में है। ये एक बने बनाए मकान को हम आप तक दिखा रहे हैं, पहुंचा रहे हैं, क्योंकि इनकी कोई देख रेख नहीं हो रही है, फिलहाल कोई रह नहीं रहा है, इसलिए देखने में बहुत शैडी लुक आ रहा है। यही मकान अभी हम दिखाएंगे भी, जो कुछ लोग रह रहे हैं उन्हें उन्हें उसको पेंट और वो सब सफाई मेंटेन की हुई है, तो बहुत ही अच्छा लगता है। बहुत बड़ा लॉन, और जैसे ही हम घुसते हैं ड्राइंग रूम एरिया, ये है साढ़े तेरह बाई चौदह। इसको पार करने के बाद डाइनिंग एरिया आ जाता है। लेफ्ट साइड में आप किचन भी देख रहे हैं। डाइनिंग एरिया है साढ़े तेरह बाई चौबीस। उसके बाद फैमिली लाउंज, ये ओपन टू स्काई एरिया है। बाथरूम, यहाँ फैमिली लाउंज वाला जो एरिया है वो है साढ़े तेरह बाई ग्यारह। किचन नौ बाई ग्यारह, कोर्टयार्ड नौ बाई दस का यूटिलिटी एरिया, मास्टर बेडरूम सोलह बाई साढ़े सोलह। ये मास्टर बेडरूम से लगा हुआ यूटिलिटी एरिया, और ये बहुत ही बड़े साइज का बेडरूम, साथ में बाथरूम। बेडरूम का साइज है साढ़े सोलह बाई साढ़े सोलह।
Dining area, family lounge, open to sky area. ये एक बेडरूम है जो चौदह बाई साढ़े बारह साइज का है। यहाँ से जीना दिया हुआ है ऊपर जाने के लिए। काफ़ी स्पेसियस और बड़े साइज में बने हुए ये घर। वाइट मार्बल है, सफाई होते ही बहुत अच्छा लगने लगता है। इन सभी घरों में थोड़ी सी मरम्मत होती है, निकलती ही है, और कुछ बहुत कस्टमाइजेशन, बाथरूम की फिटिंग्स, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स और पुताई का खर्च। लेकिन इस सबको मिलाकर भी जो इनकी बाजार में कीमत है वो कहीं ना कहीं आपको अट्रैक्ट करेगी। अब हम इसके आसपास बने हुए भी कुछ घर पे नज़र डाल रहे हैं। यहाँ मैं फिर आपको क्लियर कर दूं कि इनमें कोई भी घर बिक्री के लिए नहीं है, ये सिर्फ आपको एक आइडिया देने के लिए है कि जिन घरों में लोग रह रहे हैं वो वास्तव में कितने सुंदर दिख रहे हैं। क्योंकि जो घर हमने फिल्माया है वो उपेक्षित है, पड़ा हुआ है, इसलिए उतना सुंदर नहीं लगा। लेकिन जिन घरों में लोग रह रहे हैं वो बहुत ही सुंदर है और उनको दिखाने का मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि वो बिक्री के लिए अवेलेबल है। केवल आपको एक आइडिया मिलना है। और जगह जगह इसमें पार्क, ग्रीनरी, चौड़ी सड़कें, ये सब आपको अट्रैक्ट करेंगे। जिन घरों में भी लोग रह रहे हैं बहुत ही सुंदर, बहुत ही अच्छे।